Punjab में जब से आम आदमी पार्टी सरकार आई है लॉ एंड ऑर्डर वर्स्ट होता जा रहा है। Punjab के लोगों ने उनको Punjab के लिए चुना, लेकिन वो Punjab के अलावा बाकी सारे काम कर रहे हैं। क्योंकि वो कभी गरबा कर रहे होते हैं, गुजरात में जाके, कभी हिमाचल में जाके कर रहे होते हैं। पर्चे तो आज तक खत्म हुए नहीं, लेकिन नए पर्चे उन लोगों पर दर्ज होने लगे जो अरविंद केजरीवाल जी के खिलाफ बोलते हैं। सिर्फ और सिर्फ बदलाखोरी है, जो आपके खिलाफ बोलता है उसके मुंह बंद करने का, आवाज़ बंद दबाने का एक तरीका है। आज सारे क्रिमिनल भागे हुए हैं और जेलें तोड़कर भाग जाते हैं। कि अरविंद केजरीवाल जी जाति कर रहे थे, Punjab पुलिस का इस्तेमाल कर रहे थे अपने हितों के लिए।
Punjab हरियाणा हाई कोर्ट ने उस एफआईआर को रद्द कर दिया है जिसमें Punjab पुलिस तेजिंदर बग्गा और कुमार विश्वास के खिलाफ जांच कर रही थी। हमारे साथ मनजिंदर सिंह सिरसा जी हैं, बीजेपी के वरिष्ठ नेता। सर, ये जो दो अलग-अलग मामले थे जिसमें एक खालिस्तान का मामला था और एक जो बग्गा ने की, बोला था, ट्वीट किया था, उसको लेकर अब Punjab हरियाणा हाई कोर्ट ने इस पूरे मामले को निरस्त कर दिया।
नहीं, पहले तो ये बहुत बड़ी उन लोगों की जीत है जो अपनी बात को इस संविधान के दायरे में लेके रखना चाहते हैं। डेमोक्रेसी हमें यही सिखाती है, पक्ष है विपक्ष है, और जो सत्ता पक्ष कुछ करेगा उसका अगर गलत करता तो उसका विपक्ष को अधिकार उस पर किंतु परंतु करने का और अपनी बात को रखने का। Punjab के अंदर जब ये सत्ता मिली भगवंत मान जी को, तो इसीलिए मिली क्योंकि वो भी ये कहते थे कि Punjab में बहुत सारे गैर कानूनी तरीके से मुकदमे दर्ज किए जाते हैं नजायज, और लोगों को डराया धमकाया जाता है, और हम आएंगे वो पर्चे को ख़त्म करेंगे। तो पर्चे तो आज तक ख़त्म हुए नहीं, लेकिन नए पर्चे उन लोगों पर दर्ज होने लगे जो अरविंद केजरीवाल जी के खिलाफ बोलते थे। अब Punjab सरकार ने जब Punjab पुलिस यहाँ पे अरेस्ट करने के लिए आई, हमने तब भी कहा है कि ये सिर्फ और सिर्फ बदलाखोरी है, जो आपके खिलाफ बोलता है उसके मुंह बंद करने का, आवाज़ बंद दबाने का एक तरीका है जो कि गलत है। तब उन्होंने कहा कि नहीं देखिए, हमने जस्टिफाई किया, Punjab पुलिस अपनी मर्जी से कर रही है, Punjab पुलिस इंडिपेंडेंट है। अब इंडिपेंडेंट पुलिस दिल्ली में हज़ार हज़ार पुलिस वाले लेके तो नहीं घूमेगी किसी एक आदमी को अरेस्ट करने के लिए। आज सारे क्रिमिनल भागे हुए हैं और जेलें तोड़कर भाग जाते हैं, डीएसपी उनको घर सुलाने जाते हैं, उनको तो पकड़ने पुलिस जाती नहीं। दिल्ली से जितने सिद्धू मूसेवाले जी के कत्ल वाले लोग थे, 90% दिल्ली पुलिस ने पकड़ के दिए हैं, वो तो आपसे करा नहीं जाता। तो अब ये जो कोर्ट का ऑर्डर आया है ये बड़ा स्पष्ट है कि अरविंद केजरीवाल जी जाति कर रहे थे, Punjab पुलिस का इस्तेमाल कर रहे थे अपने हितों के लिए। मुझे लगता है भगवंत मान जी को भी जरूर ये बात रियलाइज हुई होगी कि उनकी सरकार से गलत काम करवाए जा रहे थे, उनकी पुलिस से गलत काम कराए जा रहे थे, और ये एक इंसाफ की बहुत बड़ी जीत है और उन लोगों के लिए भी जीत है जो अपनी बात सत्ता पक्ष के खिलाफ बोलना चाहते हैं।
सर, एक Punjab की कानून व्यवस्था को लेकर लगातार सवाल उठ रहा है। आज फिर एक मामला आया है और खुद आपने भी ट्वीट किया, तरन तारण में जिस तरह से एक्सटॉर्शन मांगा गया, नहीं दिया तो हत्या कर दी गई।
देखिए, ये पहली ऐसा केस शुरू हो गए हैं। Punjab में जब से आम आदमी पार्टी सरकार आई है, लॉ एंड ऑर्डर वर्स्ट होता जा रहा है। क्यों? क्योंकि वो कभी गरबा कर रहे होते हैं गुजरात में जाके, कभी हिमाचल में जाके कर रहे होते हैं। Punjab के लोगों ने उनको Punjab के लिए चुना, लेकिन वो Punjab के अलावा बाकी सारे काम कर रहे हैं। भगवंत मान जी की ये बहुत बड़ा फेलियर हुआ है। अब तो नौबत आ गई कि लोग फरौती मांगते हैं, नहीं देते तो बच्चे की जान ले लेते हैं। इससे बड़ा क्राइम क्या हो सकता है कि पुलिस के पास कंप्लेंट हो, फरौती मांगी जा रही हो, 20 लाख रुपए की फरौती मांगी हो और फरौती ना दे रहे हो परिवार के लोग, तो उनके बच्चे को मार दिया जाए। अब ऐसा क्राइम तो अगर इससे बड़ा तो क्राइम क्रिएट हो ही नहीं सकता। तो अब कहाँ है वो इंसाफ जिसकी बात वो बात करा करते थे? क्यों नहीं हो पा रहा? क्योंकि Punjab पुलिस की कमांड दिल्ली के मुख्यमंत्री जी के हाथ में है, भगवंत मान जी के हाथ में कुछ है नहीं है Punjab में। और अगर भगवंत मान जी सरकार चला रहे होते तो शायद Punjab के इतने बुरे हालात ना बनते।
एक और समस्या है ड्रग्स की समस्या, उसको लेकर भी आ, ये कहा जा रहा है कि Punjab सरकार ये चाहती है कि पाकिस्तान के साथ जो ट्रेड है वो बंद फिर से खोल दिया जाना चाहिए। और एक ड्रग्स को लेकर लगातार इस बात को लेकर चर्चा होती है कि सीमा पार से ड्रग्स की सप्लाई होती है, तो उसको किस तरह से?
देखिए, आज बड़ी चिंता क्या है कि हमारे Punjab को नशे से बचाया जाए। Punjab का व्यापार पड़ोसी मुल्क से हो, इसमें कोई बुरी बात नहीं है, सबके साथ व्यापार खुला होना चाहिए। लेकिन पड़ोसी मुल्क जो पाकिस्तान कर रहा है वो केवल और केवल ड्रग्स को धकेल रहा है। रोज ड्रोन से ड्रग्स आ रही हैं और रोज Punjab में अलग अलग तरीकों से पाकिस्तान से ड्रग को धकेला जा रहा है। ऐसे में अगर हम खुद ही बॉर्डर खोल के कहेंगे आइए ले आइए ड्रग्स लाइए, पहले ट्रेनों में आती रही हैं, तो ये एक बहुत बड़ा विषय है जो उसको मुझे लगता है कि पहले Punjab को अपने यहाँ पे ड्रग्स पे कंट्रोल करना चाहिए। और ये जो अपना प्यार है ये पाकिस्तान के साथ आज नहीं दिखाना चाहिए, ये केंद्र सरकार के ऊपर छोड़ना चाहिए कि आप हमें सेफ वातावरण दो, हमें सेफ बॉर्डर प्रोवाइड करो और आप इसको हमारा बॉर्डर के ऊपर हम चाहते हैं कि सेफ वातावरण हो तो हमारे टाइज खुलें और व्यापार हो, Punjab को लाभ मिलेगा उसका। लेकिन उसके Punjab के यूथ के, के कीमत पर हम ये काम नहीं कर सकते कि वो Punjab में नशा धकेलें और हम व्यापार की बात करें।
एक आखिरी सवाल आपसे पूछूँगा सर, दिल्ली पुलिस ने हालाँकि कल पूछताछ भी की है, जो केजरीवाल सरकार के मंत्री थे राजेंद्र गौतम, जिन्होंने एक बयान दिया दशहरे वाले दिन जिसमें हिंदू देवी देवताओं को एक तरह से नहीं पूजने की बात कही, बौद्ध धर्म में कन्वर्ट होने की, उसको किस तरह से?
देखिए, गलत है, किसी को भी ऐसा नहीं करना चाहिए। धार्मिक मामले बड़े सेंसिटिव होते हैं। आ, मैं मेरा सिख धर्म में विश्वास है, मैं अटूट सिख हूँ और मेरा गुरु ग्रंथ साहिब महाराज जी में अटूट विश्वास है। मेरे को हर अधिकार है आपको ये कहने का कि गुरु ग्रंथ साहिब की में ये अच्छी बातें कही गई हैं, आप इसको मानो, लेकिन मुझे ये अधिकार नहीं आपको कहने का कि आप फलाने धर्म के गुरु को या ऐसे अपने जिनको भी आप उपासना जिनकी करते हैं उनको मत माने। या मैं पब्लिक में एक कसम दिलाऊं कि जी आप फलाने धर्म गुरु को नहीं मानेंगे या फलाने गुरु को नहीं मानेंगे या फलाने भगवान का नाम नहीं लेंगे। ये जो है, ऐसा संविधान ना तो संविधान इजाज़त देता है, ना ही हमारा धर्म इजाज़त देता है किसी के खिलाफ बोलना। ये खिलाफ बोलने वाला जो काम है, ये कोई भी जस्टिफाई नहीं कर सकता, किसी सूरत में जस्टिफाई नहीं किया जा सकता।
तो साफ तौर से सिरसा जी का कहना है कि आप अपने धर्म का सम्मान कीजिए, उसको बढ़ावा दीजिए, लेकिन किसी को इस बात के लिए ज़ोर ज़बरदस्ती मत कीजिए कि वो अपने धर्म को नहीं माने या दूसरे के धर्म के जो गुरु हैं जिनकी उपासना करते हैं उसको ना माने। कैमरामैन फिरोज के साथ अजय झा, Dainik Savera, दिल्ली।
ਬਾਬਾ ਯਾਮੀਨ ਬੰਗਾਲੀ ਗੋਲਡ ਮੈਡਲਿਸਟ ਤੁਹਾਡੇ ਸ਼ਹਿਰ 'ਚ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਅਦਭੁਤ ਸ਼ਕਤੀ ਚਮਤਕਾਰ ਵੇਖੋ। ਦੇਸ਼ ਵਿਦੇਸ਼ 'ਚ ਬੈਠੇ ਸਾਨੂੰ WhatsApp ਤੇ ਵੀ ਕਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਘਰ ਬੈਠੇ 11 ਮਿੰਟਾਂ 'ਚ 101% ਦੀ ਗਾਰੰਟੀ ਨਾਲ ਸਮਾਧਾਨ। ਵਸ਼ੀਕਰਨ ਅਤੇ ਮੁੱਠ ਕਰਨੀ ਦੇ ਮਾਹਿਰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦਾ ਵਾਅਦਾ, ਨੌਕਰੀ, ਪ੍ਰਮੋਸ਼ਨ, ਕਾਰੋਬਾਰ 'ਚ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ, ਘਰ 'ਚ ਝਗੜਾ, ਬਰਕਤ, ਔਲਾਦ ਕਹਿਣੇ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਹੋਣਾ, ਕੋਰਟ ਕੇਸ, ਤਲਾਕ, ਪ੍ਰਾਪਰਟੀ ਡਿਸਪਿਊਟ, ਗੁਪਤ ਰੋਗ, ਪੁਰਾਣਾ ਦਰਦ, ਪਤੀ ਪਤਨੀ ਚੰਦਬਨ, ਜਾਦੂ ਟੋਣਾ, ਮਨਮੋਹਣੀ ਵਸ਼ੀਕਰਨ ਕਰਵਾਉਣਾ ਜਾਂ ਤੁੜਵਾਉਣਾ, ਸੌਤਨ ਦੁਸ਼ਮਣ ਤੋਂ ਛੁਟਕਾਰਾ ਸਦਾ ਲਈ, ਰੁੱਸੇ ਨੂੰ ਮਨਾਉਣਾ, ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ। ਬਾਬਾ ਯਾਮੀਨ ਬੰਗਾਲੀ 96435 03221।